कल अमरीका के राश्च्रपती डोनाल ट्रम्प साब का एक बयान आया था उन्होंने लिखा था कि हो सकता है एक लाख से धाई लाख लोगों के बीच अमेरिका के लोगों के जान चली जाए तो आप सोच सकते हो कि कितनी भयावस्तिती है अमेरिका जो कि देश दुनिया का सबसे विक्सित देश है जहां पर कि सबसे अच्छी स्वास से उधाय होंगी वहां के राश्च्रपती कह रहे हैं कि एक से धाई लाख लोगों की जान जा सकती है लेके आज तक थोड़े से केसेज लगता है जादा बढ़ गए है इनमें 51 केस विदेशों से आई हुए लोगों के हैं जो विदेशों से कोरोना लेके आए थे विदेशों से ही बिमारों के आए थे 108 केस मरकज के हैं जो कि निजामों दीन में मरकज से लोग निकाले गए उनके 108 उनमें बिमार है 29 केस वो हैं जो विदेशों से आये थे और उनके परिवार वालों को 29 उनके परिवार वालों को कुरोना हो गया और 4 लोगों की डेथ हो चुकी है कल तक 2 लोगों की डेथ थी आज 2 लोगों की और हो गई है 4 लोगों की डेथ हो गई है यह जो दो लोगों की death हुई है आज यह उन में से हैं जो मरकज से निकाले गए थे उन में से दो लोगों की death हुई है जितने भी patients हमारे hospitals में हैं जो 219 patients हैं 208 रह गए क्योंकि उसमें से 6 patients discharge हो गए एक पेशेंट बाहर चले गए थे और चार की डेथ हो गई 208 पेशेंट अभी हॉस्पिटल में है जिसमें से एक वेंटिलेटर पे है तो जैसे रोज मैं जब बताता हूँ तो ये एक वेंटिलेटर पे कुछ दिनों से है और मैं उमीद करता हूँ ये ठीक हो जाएंगे और पांच ऑक्सीजन पे है 202 बिल्कुल स्टेवल हैं मुझे उमीद है कि ये सभी लोग ठीक हो जाने चाहिए इस समय जब ये मैं सारा डेटा बताता हूँ आप लोगों को रोज इसमें दो चीजें ऐसी हैं जो कि मेरे लिए चिन्ता जनक हैं जिनके बारे में मैं ज़्यादा चिन्ता करता हूँ एक क्या करोना आम लोगों में फैल रहा है और दूसरा कितनी डेट होई इस डेटा को देखते वे 29 लोग मैंने बताया कि ऐसे हैं जो कि जो लोग विदेशों से करोना लेके आये थे और उनके परिवार के लोगों को करोना हो गया 29 ऐसे हैं ये 29 की फिगर कई दिनों से सेम चल रही है ये नहीं बढ़ी तो इसका मतलब अभी तक दिल्ली में करोना फैल नहीं रहा यहां तक कि जो लोग मैंने बताया 51 लोग ऐसे हैं जो कि विदेशों से आये थे उनके भी परिवार वालों को सबको नहीं हुआ किवल 29 लोगों को हुआ है तो अभी दिल्ली में करोना फैलना चालो नहीं हुआ इस पूरे डेटा से ये एक अच्छी बात निकलती है कितनी डेथ हो रही है जो मरकस से निकल के आए हैं लोग वो थोड़े सीरियस नजर आ रहे हैं उन में से दो लोगों की आज डेथ हो गई बाकी लोग जितने पेशेंट्स हैं वो स्टीबल नजर आ रहे हैं मरकस से 2346 लोगों को निकाला गया था जिसमें से 1810 लोगों को क्वारेंटाइन में भेजा गया है तो 2346 लोगों को जो भेजा गया है उनका हम लोगों ने ताकी स्टीटस पता चले उनका एक साथ हम टेस्ट करवा रहे हैं और अगले एक दो दिन में हो सकता है कि इन में से कई लोग कोरोना के पेशेंट्स नजर आएं तो हो सकता है अगले एक दो दिन के अंदर हमारा पेशेंट्स का डेटा दिल्ली का शूट अप करेगा दिल्ली में इस वक्त हम टोटल 2943 लोगों को कौरेंटाइन किया हुआ है जिसमें से जैसा मैंने बताया 1810 लोग मरकज के हैं और 1133 जो विदेशों से आए हुए लोग है तो 2943 लोगों को हमने कौरेंटाइन किया हुआ है और 21307 लोगों को हम लोगों ने सेलफ कौरेंटाइन के लिए बोला हुआ है अपने अपने घरों में कौरेंटाइन के लिए बोला हुआ है कल से जो गरीबों को बे सहारा लोगों को जिन लोगों को करोना की लॉक्डाउन की वजए सबसे जादा मार पड़ी है जिन लोगों की घर में खाने को भी नहीं है ये मौका है जब हर सरकार को हर जिम्मेदार सरकार को ऐसे अपने गरीब लोगों की मदद के लिए सामने आना चाहिए इसमें ना केवल सरकार बलकि बहुत सारी समाज सेवी संस्थाएं बहुत सारी समाजिक संस्थाएं धार्मिक संस्थाएं सब लोग इसमें मदद कर रही हैं इंजियोज बहुत सारी मदद कर रही हैं, तो अब कल 6,208 लोगों ने लंच किया था, जो हमने सेंटर खोले हैं, अब दिल्ली में जगे जगे, बहुत जगे सेंटर खुल गए हैं दिल्ली के अंदर, मैं उमीद करता हूं कि धिरे धिरी इतने खुल जाएंगे कि आपके वाक अब कि अधार भीड़िघ़ कृश्ट ऑने डिनर किया था, तो लगबग 6,207 लोगों ने लंच किया लगबग 6,208 लोगों ने डिनर किया था, अब रहे यतना जादा क्यपासिटी बढ़ा दिया कि अगर दस दस लाख लोगों तक भी लोग लंच या डिनर करना चाहें, तो 10 लाख लोग लंच कर सकते हैं, 10 लाख लोग डिनर कर सकते हैं, अब किसी भी व्यक्ति को जो भी खाना खाने के लिए आएगा, उसको वापस भूखिन, खाली पेट नी बेजा जाएगा, हर व्यक्ति के लिए लंच और दिनर का इंतिजाम है, इतना जादा इंतिजाम कर दिया कि अब हमारे पास spare capacity है, मेरे पास कुछ दिनों से आटो वालों के टेक्सी वालों के आर टीवी वालों के मेसेज़ज आ रहे हैं फोन आ रहे हैं कि हम लोग भी बिल्कुल भुखमरी के कगार पे हैं हम लोग भी सारी हमारी रोजी रोटी बंद हो गई है और सीम साहब आप तो हमारे इतने चाहेते हैं आप हमारे लिए कुछ नहीं करेंगे क्या मैं उन्हें कहना चाहता हूँ कि आप सब लोग मेरे भाई की तरह हैं और ऐसा कुछ नहीं है दिल्ली का एक एक व्यक्ति मेरा अपना है और मैं किसी भी व्यक्ति को भुखमरी की वज़े से नहीं छोड़ूँगा तो जैसे दूसरे सब का हम लोग अभी तक मदद करते आएं आटो, आर्टीवी, ग्रामीन, सेवा, टैक्सी और भी जितनी पब्लिक ए रिक्षा जितने पब्लिक सर्विस वहिकल चलाने वाले हमारे भाई हैं उनकी मदद के लिए सरकार प्लैनिंग कर रही है थोड़ी सी द पांच-पांच हजार उपे सरकार के तरफ से आपके मदद के लिए डाले जाएंगे ये बड़ा कठिन समय है जब पूरा देश और पूरा विश्व इसमें हमारी से जूज रहा है और इसके सबसे ज़्यादा मार गरीबों को पड़ी है जिनकी रोजी रोटी भी चली गई ह और उनके पास अपने बैंक अकाउंट में कुछ पैसे नहीं होते कि अपने बच्चों को खिला सके ऐसे वक्त में तो हमारी किसी भी जिम्मेदार सरकार की जिम्मेदारी है कि अपने गरीबों का ख्याल रखे तो आप सभी के अकाउंट में 5-6,000 रुपे डाले जाएंगे लेकिन इसमें लगबग हफ्ता दस दिन लग सकते हैं थोड़ा सा सबर रखना क्योंकि इसकी पूरी प्लानिंग कर रहे हैं थोड़ा सा समय लग सकता है तो उसका थोड़ा सा सम वो रखना कल अमरीका के राश्च्रपती डोनार्ड ट्रम्प साब का एक बयान आया था उन्होंने लिखा था कि हो सकता है एक लाख से धाई लाख लोगों के बीच अमेरिका के लोगों के जान चली जाए तो आप सोच सकते हो कि कितनी भयावह स्थिती है अमेरिका जो कि देश दुनिया का सबसे विक्सित देश है जहाँ पे कि सबसे अच्छी स्वास से उधाय होंगी वहां के राश्च्रपती कह रहे हैं कि एक से धाई लाख लोगों के जान जा सकती है तो इसलिए मेरी आप सब लोगों से विंती है प्रधानमंत्री जिने ये लॉकडाउन का जो एलान किया है ये बहुत जरूरी है इसका सबका हम लोगों को पालन करना है हर हालत में अपने घर में ही रहना है थोड़े दिन अपने घर में ही रहना है इसमें तरह तरह की तकली ये तकलीफे आ सकती हैं, ये तकलीफे हमारी ही भलाई के लिए हैं, देश की भलाई के लिए हैं, लोगों की जान बचाने के लिए हैं। एक कहानी कही जाती है, कि एक बार बिधुर ने युधिश्टर से पूछा, कि अगर जंगल में आग लग गई, तो कौन मरेगा और कौन बचेगा। युधिश्टर ने जवाब दिया, कि जो सबसे ताकतवर जानवर हैं, शेर है, चीता है, हाथी है, ये सब मर जाएंगे। जो सबसे तेज दोड़ने वाले जानवर हैं, हिरन है, खरगोश है, ये सब मर जाएंगे। तो फिश्टर ने बचेगा, उन्हें को जो अपने बिल में रहने वाले जानवर हैं, वो बचेगे। तो ये कॉरोना भी एक तरह से जंगल में आग की तरह है, जो जो अपने घर में रहेंगे, वो स्वस्थ रहेंगे। आप सब लोग स्वस्थ रहें, यही मेरी प्रभू से कामना है, आज राम नवमी का दिन है, राम नवमी के अफसर पे आप सब लोगों को बहुत बहुत दिल से मैं बधाई देता हूँ, मंदिर तो आप नहीं जा पाएंगे, लेकिन अपने घर में रहेंगे राम नवमी मना आईएगा, और आज राम नवमी के दिन एक चीज ध्यान रखेगा, एक चीज आज प्रण कीजेगा, आपके गली महले पडोस, आसपडोस में कोई भूखा ना रहे